भारत माता की, भारत माता की, जय मात काली, जय मात काली, जय मात दुर्गा, जय मात दुर्गा, बांगलार मा बोनेरा आर्वामार भाई बंदु के प्रोडाम जानाई आज कहें विशाल कारकम इस बात का साक्षी है कि बीजेपी कैसे नारीश शक्ति को विश्षीद भारत की शक्ति बना रहा है नव जनवरी को भाजबाने देश भर में शक्ति बंदन अभियान शुरू किया था इस दौरान देश भर में लाखों स्वयम सहायता समों से समवाद किया गया और अब आ यहाँ प्रस्टि मंगाल में स्वयम सहायता समों से जुड़ी बेहनों का इतना विराट सम्मेलन हो रहा है इस कारकम में बेश भर से लाखों अन बहने भी टेक्नोलोजी के माद्यम से आज इस कारकम में हमारे साथ जुड़ी हुई है जो दूर दूर अपने गाउं में टेक्नोलोजी के माद्यम से इस कारकम में भागिदार हुई है मैं उन बेढ़ों का भी और आप सभी का भी आपको बंदन करता हूँ आपका अभिनंदन करता हूँ मैं भारती जनता पार्टी महिला मोर्चा की सभी इन बेहनों को आप सभी बेहनों को आज बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ मैंने सानों तक संगड़न में काम किया है और इसलिए मुझे पता है कि इतना बड़ा राष्ट्रियस्तर का कारिक्रम और्गेनाइज करना हो देश भर में उननिस बीस हजार सानों पर महिला समू बैठ करके इस कारकम में जुड़े हो ये हिंदुस्तान के सारवजरी जीवन की सबसे बड़ी घटना है और इतने आप सब और आप सब भी अनेख अनेख अभिनंदन के अधिकारी है और आपने परंपराओं को भी तोड़ा है पुरुषों की मैरे थोन तो सुना करते थे लेकिन इस बार गाउं गाउं हमारी माताए बहने बेटियां नारी शक्ती बंदन के लिए दोड़ लगा रही थी परे आत्व विश्वात के साथ आगे बढ़ रही थी मैं उन छोटी-छोटी बेटियां दो दिन पहले स्कूटी पर पूरे देश में और अपने ताकत का परिचे करा दिया और इस सब के लिए इतने बड़े भव्य आयोजन के लिए मैं आपको जितनी बढ़ाई दू जितना अभिनंदन करो उतना कम है मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके मुठी बंद करके बोलिए भारत माता की भारत माता की साथ्यों यहां आने से पहले मैं कोलकता में एक कारकम्बे था वहां मैंने भारत सरकार की अनेक विकास परियोजनाओं का सुभारम्ब किया आज एक साथ कोलकता मेट्रो, पूरे मेट्रो, कोच्ची मेट्रो, आगरा मेट्रो और नमो भारत ट्रेन से जुड़े नए रूट्स का विस्तार हुआ है देश के पब्लिक ट्रांस्पोर्ट को आधोरिक बनाना भारत सरकार की प्रात्विक्ता है कोलकता तो वो शहर है जिसकी मेट्रो को देखकर कितनी ही फीडियां बड़ी हुई है मैं बच्पन में जब पहरी बार कोलकता आया तो एक आकरशन था जड़ा मैं मेट्रो देखू लेकिन आज कोलकता की मेट्रो इस बात की भी गवार है कि बीजेपी सरकार कितनी तेजी से काम करती है 2014 ते पहले के 40 सालों में कोलकता मेट्रो का सिरफ 28 किलोमेटर रूट बना था आपको आकड़ा याद रहेगा मैं जो कह रहा हूँ याद रहेगा जड़ा बताएंगो तो पता करेंगा याद रहेगा 40 सालों में 28 किलोमेटर अनली 28 किलोमेटर जबकि बीजेपी सरकार के बीते 10 सालों में कोलकता मेट्रो का 31 किलोमेटर और विस्तार हो चुका है बीते 10 वर्षों में भाजपाने बंगाल के विकास के लिए देश के विकास के लिए बहुत इमामदारी से प्रयास किया ऐसे काम को देखते हुए ही पूरा देश कह रहा है परसिम बंगाल कह रहा है हर माता बहन कह रही है अपकी बार अपकी बार जरा फुरी ताकत चर्वता है अपकी बार अपकी बार एन्डिये सरकार एंडिये सरकार एई बार एई बार एई बार एंडिये शोरकार एंडिये शरकार मेरी एक प्रातरा है जो लोग की चीत्रवर पोस्टर लेके आये हैं वो जहां नीचे कर दें पीछे लोगों को परिशानी हो रही है पीछे लोग देख नहीं पाते हैं मैंने देख लिया है मुझे दिखाने में आप सबको परिशान मत करो नीचे करो इसको मैंने देख लिया है जी आपके हाथ में जो पोस्टर है जो चीत्र है जो करात्मक चीजे लेके आये है सब देख लिया है अब मेरी आप से प्रासरा आया है अब आप इन सब को नीचे कर दीजिए ठीक है शावाश माता ये बहने हर चीज को मान लेती है साथ यो केंद्र सरकार में एंडिये की बापसी पक्की देखकर इंडिये नायत के सारे नेता बौखला गए है उनकी निंद उड़ गई है उन्होंने संतुलन खो दिया है अब उन्होंने पूरी ताकत से मोदी को गाली देना शुरू कर दिया इंडि गड़ बंदन के ब्रस्टाचारी लोग आजकल मेरे परिवार के बारे मैं पूछ रहे हैं ये लोग कह रहे हैं कि मोदी का खुद का परिवार ही नहीं है इसलिए मैं परिवार वाद के खिलाब बात कर रहा सकता हूँ ये लोग जानने जानना चाहते हैं कहां है मेरा परिवार और आज जानते चाहें मोदीर परिवार को था है इन गोड परिवार वादियों को जना यहां करके लजर डाले मेरे देश की ये बेहने जो यहां बहुत बड़ी संख्या में आई है जो देश के कौने कौने से इस कार्श कम से जुड़ी हुई है यही तो है मोदी का परिवार यही तो है मोदी का परिवार एक्टाई तो आमार परिवार बंगलार की हर माताई बैने यह मेरा परिवार है बंगलार प्रत्येक मा परिवार अमार परिवार मोदी के शरी का कांकार और जीवन का पल पल इसी परिवार के लिए देश की मातु शक्ति के लिए समर्पीत है जब मोदी को कोई भी कश्क होता है तो यही माताई यही बहने बेटिया कबच बंगर मोदी की रक्षा के लिए खड़ी हो जाती है आमार जोन्नो बंगलार माबोन दुर्गार मोरतो उठिये तागाए आज हर देश वाती खुद को मोदी का परिवार कह रहा है आज देश का हर गरीप हर किसान हर नवजवान हर बहन बेटी कह रही है मैं हूँ मोदी का परिवार मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ आमी आमीर आमी मोदीर परिवार आज जब इतनी बड़ी तादार में माता और बहनों के बीच आया हूँ तो मैं जीवन का एक पहलो जिसकी विशे में आम तोर पर मैं नहीं बोलता हूँ लेकिन आज जब माता है बहने बैटी हैं तो बोलने का मेरा मन कार जाता है बताओ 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 मैं बताओ बहने पहले कभी नहीं होता था लेकिन आज मन करता है बता दू कुछ लोगों को लगता होगा कि कि किसी राजनेता ने में जे गाली दी और इसलिए मैं इन सब को मेरे परिवार मेरे परिवार कह रहा हूं लेकिन मैं सच्चा ही बताना चाहता हूं कि मैं बहुत छोटी आई हूं मैं कि गर छोड़ करके एक जोला लेकर के चल पढ़ा था परिवराज़क की तरह देश के कौने कौने मैं फ्रतक रहा था कुछ खोज रहा था मेरे जेब में कभी एक पैसा नहीं रहता था एक पैसा नहीं रहता था लेकिन आपको जान करके और देश वाच्चों को जान करके गर्व होगा मेरा देश कैसा है मेरे देश की माता ये बहने कैसी है मेरे देश का हर परिवार कैसा है जेब में एक पैसा नहीं होता था न भासा जानता था कंदे पर एक जोड़ा लतकता था और मैं देखता था कोई न कोई परिवार कोई माबाप कोई बैन पता नहीं क्या कारण वो मुझे पूछ लेते थे कि भाई बेटे कुछ खानावाना खाये हो के नहीं खाये हो अगर मैं आदेश माशियों को पता रहा हूं साल और तक मैं परिवार देख रहा हूं कंदे पर जोड़ा लेकर गुंता रहा हूं जेब मैं एक पैसा नहीं रहा लेकिन मैं एक दिन भी भूका नहीं रहा अब इसी ये मैं कहता हूँ यही मेरा परिवाद एक सोर चानीश करोड देश वाँची यह मेरा परिवाद जम्मेरी कोई जान नहीं पहता नहीं थी कंज्य पर जोड़ा लेकर बटकता हुआ एक नवजवान अरुसमाय देश के गरीब से गरीब परिवार ने जहां गया वहां मेरी चिंता की है और इसे लिए आज जब मैं गरीबों के लिए माताओ पहनों के लिए जी जान से कुछ करने के लिए लगा हुआ हूँ समर्बिक भाव से लगा हुआ हूँ तो उसका कारण मैंने पुरे देश का वो परिवार भाव मैसूस किया था आज मैं उसका करणे चुका रहा हूँ देश की कोटी कोटी माताओ बैनों का करणे चुका रहा हूँ साथियों ये बांगिला भूमी नारी शक्ती की बहुत बड़ी प्रेणा केंद्र रही है यहांचे नारी शक्ती ने देश को दिशा दी है इस धर्तिने माश्यार्दा रानी रास्मनी भगिनी निवेदिता सर्ला देवी मातंगीनी हाजरा तल्पना जत्ता प्रितिलता विना दास्मनी वाला देवी आंगिनत ऐसी अरेक शक्ति स्थलुपा देश को दी है लेकिन इसी धर्ति पर टी एमसी के राज में नारी शक्ती पर अत्याचार का घोर पाप हुआ है मा बोने देर संगे अत्ता चार को रे टी एमसी गोर पाप को रेशे संदेज खाली में जो कुछ भी हुआ उससे किसी का भी सीर शर्म से जुग जाएगा लेकिन यहां की टी एमसी सरकार को आपके दुख से कोई फर्क नहीं पड़ता टी एमसी सरकार बंगाल की महलाओं के गुनरगार को बताने के रिए पूरी शक्ति लगा रही है लेकिन पहले हाई कोट और पिर सुप्रिम कोट से भी राज्य सरकार को चटका लडा है गरीद दरीद वंचीत आदिवासी परिवार की बहनों बेटियों के साथ टी एमसी के नेता जगर जगर अत्याचार कर रहे हैं लेकिन ती एमसी सरकार को अपने अत्याचारी नेता पर भरोसा है बांगला बहन बेटियों पर भरोसा नहीं है इस लहवार से बंगाल की महलाएं देश की महलाएं आक्रोश में हैं नारी शक्ति के अत्रोश का एजवार संदेश खाली तक इसी मित नहीं रहने वारा संपूरो बंगलाते संदेश खाली जड़ उठबे मैं देख रहा हूं कि टी एमसी के माफिया राज को द्वस्त करने के लिए बंगाल की नारी शक्ति निकल चुकिये है संदेश खाली ने तिखाया है कि पस्चिम बंगाल की बहन बेटियों की बुलनदावाच सिर्फ और सरफ भाजपा ही है साथियों तुस्ति करां और तोला बाजाओं के दबाओं में काम करने वाली टी एमसी सरकार कभी भी बहन बेटियों को सुरक्षान नहीं दे सकती वहीं दूसरी तरफ भाजपा की केंदर सरकार है जिसने बगातकार रेप जैसे संगीन अपराद के लिए फासी की सजातक की गवस्ता किये हैं संकट के समय बहने आसानी से शिकायत कर सके इसके लिए महिला हेल्प लाइन बनाई गई है लेकिन TMC सरकार इस विवस्ता को यहां लागून नहीं होने दे रही है ऐसी महिला गिरोधी TMC सरकार महिलाओं का कभी भला नहीं कर सकती साथियों भारत की नारी शक्ति विश्तिद भारत की एक ससक्त स्तंब है भारत की नारी शक्ति की आर्थिक शक्ति बड़े इसके लिए बीते दस वर्सों में बीजेपी सरकार ने लगातार काम किया जंदन योजना के तहर करोडों बेनों के बैंक खाते खोने हैं जिन मैंसे करीब तीन करोड लाबारती बेने अके लिए हमारे पस्चिम मंगाल की है इन दस वर्सों में देश में सेल्फ हेल भुरुप से जुड़ी मैलाओ की संक्या दस करोड को पार कर गई है इसमें पस्चिम मंगाल की भी आप जैसी एक करोड पचीस लाग से जादा बेने है हमरे देश में दस वर्सों में बहनों के इन समुओं को स्वरोजगार के लिए आठ लाग करोड रुप्य की मदद बैंकों से दिरवाई है बंगाल के सेल्फ हेल्फ गुरुप्स को भी करीम नब्य हजार करोड रुप्य की मदद मिली है और मैं तो अब जीस प्रकार से स्वयम सहायता समुओं ये महिला स्वयम सहायता समुओं उनकी जो ताकत देख रहाँ ने तो मैरे तो एक मिटिंग में कहा था ये सिरफ महिला स्वयम सहायता समुओं ये तो राष्ट्र सहायता समुओं है राष्ट्र सहायता समुओं है साथ्यों इस राष्टी से मंगाल की महिलावने कृशी खेत्र में कुटी दुद्योग में मठली पालन में शहर पालन में हस्त सिल में एक से बढ़कर एक काम किये है साथ्यों भाजपास सरकार का प्रयास गाउं में रहने वाली आप जैसी बेहनों को लखपती दीदी बनाने का है हमने देश में तीन करोड तीन करोड बेहनों को लखपती दीदी बनाने का लक्षर का है आप कलप ना कर सकते हैं जब गाउं गाउं में अनेकों लखपती दीदी होगी तो उस गाउं की तस्वीर और तकदीर कैसे बदल जाए अभी तक देश में एक करोड चे जाधा लखपती दीदी बनाने के में हम सफर हो चुके हैं और मुझे खुशी है कि भारत सरकार के इन प्रयत्नों से बंगाल में भी सोला लाज से अधिक महलाए लखपती दीदी बन चुकी है साथियों मुद्रा युद्या से बीना गारंटी का रण लेकर अपना बिलने सुरू करने वाले लाबारतियों में भी सबसे अधिक हमारी माताए बेहने बेटियां इस योजना के तहर सवाल लाक करोर रुपे से अधिक सिर्फ पस्टम मंगाल की बेहनों को मिले हैं मैं देश पर की बात नहीं कर रहा हूं सिर्फ पस्टम मंगाल में पी-एम किसान संबार निधी से भी देश की लगवाग तीन करोर महिला किसानों को पहली बार पैसा मिला है यहां बहुत बड़ी संख्या में हमारी बेहने कारीगर है हस्त्रकला से जूड़ी है जूट की टोक्री बनाने वाली मचली की जान गुनने वाली कपड़े की सिलाई कपड़े की दुलाई ठिलोने माला है यह बनाने वाली ऐसे अनेक कामों से जुड़ी बैनों के लिए हम पी-एम विश्वकर्मा योजना लाए हैं इस योजना पर भी तेरा हदार करोट फिर से जादा खर्च किये जा रहे हैं साथियों बीजेपी सरकार महिलाओं के लिए एक और बहुत बड़ी योजना लेकर आई है मोदी ने गाउं की बैनों के लिए नमो ड्रोन दीदी योजना ये शुरू किया है इससे बैनों को ड्रोन पाइलर्ट की ट्रेनिंग दी जा रही हैं इन बैनों को बाजपा सरकार ड्रोन देंगी जो खेती के काम आएंगे इससे खेती भी आतुरिक होगी और बैनों को इससे अतिरिक कमाई भी होगी साथियों भाजपा के इन प्रयासों के बीच इंडी अलाइंस क्या कर रहा है ये भी देश को जानना जरूरी है केंद्र की भाजपा सरकार बेहन बेटियों के हित्मे जो भी प्रोग्राम बनाती है हमने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अफियान चलाया तो देश में लाखो बेटियों का जीवन बचा लेकिन यहां टीमसी सरकार ने कभी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अफियान को बंगालवे लागू नहीं होने दिया हमने देश में दस करोड बैनों को पुझवला के तहट मुप्त गैस कनेक्शन दिया हम सस्ते सिलंडर दे रहे हैं लेकिन बंगाल में आज भी पुझवला कनेक्शन के लिए चौदा लाग से जादा एप्लिकेशन टी एमसी सरकार के पास पेंडिंग पड़ी हैं मोधी हर गड़ तर नल से जल पहुचाने पे जुटा है लेकिन जहां जहां इंडी गड़ बंदन की सरकारे हैं वहां ये लोग उस काम में भी रोड़ अटका रहे हैं गती जीमी कर रह हैं ताधियों बाजपा सरकार बेहन बेटियों की छोटी छोटी समस्याओं को दूर करने में जुटी हुई हैं हमने जीवन चक्र के हर पड़ाव को ध्यान में रखते हुए हैं नारी हुट के लिए योजना है बढ़ाई हैं अभ्यान चलाए हैं हमने गाउं गरिप परिव दोरान माता और सिशु को मुर्तियों ये बहुत बड़ी चिंता थी बीजेपी ने मुप्त टीका करान और गर्ब के समय पांच हजार रुपे की मदद गर्बवती महिलाओं को देने की योजना बढ़ाई हमने आशा और आंगनवाडी कारकरताओं को भी पांच लाख पहले टॉयलेट के भाव में आप बहनों बेटियों को कितनी पीडा और अपांच रहना पड़ता था भाजबा सरकार ने गर हो या स्कूल हर जगा बेटियों की लेट टॉयलेट का निर्मान किया गरीबों को जो पक के घर दिये जा रहे हैं उनकी रजिस्टी भी बहनों के नाम की जा रहे हैं यहां बंगाल में भी पीएम आवास योजना के लगबत 24 लाग गर महिलाओं के भी नाम पर है आज ऐसे हर गर की कीमत कई कई लाख रुपिये हैं साथियों महिलाओं की सुरक्षा सुविदा और ससक्तिकरन ये मोदी की गारंटी है मोईला सुरोक्षा शुविदा आरो ससक्तिकरन ये ता मोदीर गारंटी आज देश की पहली नागिरिक हमारी राश्पतिजी आदी वासी समाज में पैदा हुई एक बेटी है मोदी ने बेहन बेटियों को लोग सबा और विधान सबा में आरक्षान की गारंटी दी थी वो पूरी हो चुकी है मोदी ने मुस्लिम बेहनों को तीन तलाक की कूर्विस्ती से मुक्ति की गारंटी भी दी थी ये गारंटी भी आपके आशिरवासे मोदी ने पूरी की और याद करिए तब टीमसी लेट और कॉंग्रेस का रूप क्या था इंडी गडवन्दन के लोग तब भी कटर पंसियों के साथ खड़े थे और आज भी उनके साथ है साथियों भारत को विश्चित बनाने के लिए नारी शक्ति को जादा से जादा आउसर देना भी उतना ही ज़रूरी है बाजपाँ सरकार के प्रयाद से आज देश के हर सेक्तर में महिलाओं के लिए नए रास्ते बन रहे हैं लेकिन आपको याद रखना है जहां जहां इंडी गडवन्दन के सयोग्यों की सरकार है वहाँ पर महिलाओं पर उतना ही अत्याचार है बंगार पर टीमसी नाम का जो ग्रहन लगा हुआ है वो इस राज़े के विकास को आगे नहीं बढ़ने देजा इसलिए आप सभी बैनों को इंडी गडवन्दन को हडाना देज के कौने कौने में कमल खिराना है नारी वंदन के इतना बड़ा भव्य समारो नारी सम्मार में कमल के सम्मार में मेरी सम माताव बैनों से आग रहे हैं आप से भी आग रहे हैं अपना मोबाइल फोन निकालिए अपने मोबाइल फोन की फ्लेश लाइट चालू कीजिए जिस जिस के पास मोबाइल फोन है सब अपना मोबाइल फोन रिकार करके फ्लेश लाइट चालू के लिए सावाथ सब के मोबाइल की फ्लेश लाइट चालू हो सबके मोबाइल की फ्लैसलाइट ये नारी सम्मान में है ये नारी सम्मान में है ये नारी वन्दन के लिए है ये नारी शक्ति के उच्वर भविश्य के लिए है ये माँ भार्ति के उच्वर भविश्य के लिए है ये देश की नारी शक्ति के सामर्थका परीचे है और इसलिए आज नारी शक्ति पुरे देज को अपने सामर्शक आप पर ही चाहिए दे रही है मेरे साथ बोलिए भारत माता की पुरी ताकत से हाथ उपर करके बोलिए भारत माता की भारत माता की बंदे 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 ब